अगर हमारे पास कोई भी एक dog है, पपी है या फिर हम लेने वाले हैं या ऑलरेडी हमारे पास है, आप न्यू Dog Owner हो, सेकंड Dog Owner हो, तो आपकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है अपने dog के प्रति, वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप क्या क्या करना चाहिए आपको dog अगर आपके पास है तो। जो सबसे पहला पॉइंट है वो है उसका खाना। आप जब भी अपने dog को या पपी को खाना देते हो तो बाउल को आप थोड़ा सा हल्का सा टेढ़ा करके आप उसको दीजिएगा खाने को, और जब तक वो खाना नहीं खाता वहाँ तक आपको ज़रूर से बैठे रहना है। अगर आप थोड़ा बहुत उसका जो बाउल टेढ़ा करते हैं जिसके कारण dog को एक खाने में मदद होती है, वो अच्छे से खा लेता है, क्योंकि आपको पता है जो खाता है वो जीभ से और दांत से ही आपको उसका जो है वो अच्छे से खा लेता है, उसका कुछ हाथ है नहीं। तो कभी कभार क्या होता है आप नीचे रख लेते हो तो dog जो पूरी तरह से खाना नहीं खा पाता, और कभी कभार dog को भूख भी अच्छी खासी लगती है, बट जो खाना होता है बाउल के कॉर्नर कॉर्नर पे लग जाता है, जिसके कारण dog अच्छे से खाना नहीं खा पाता। तो अगर आप उधर रहोगे तो dog को एक अच्छा महसूस होगा, जिसके कारण वो अच्छे से खाना भी खा लेगा। बहुत सारे जो न्यू Dog Owner होते हैं, Dog Owner होते हैं, वो क्या करते हैं, dog को कभी भी खाने देते हैं और खाना डाल के चले जाते हैं, बट आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। जो उनका टाइम होता है, टाइम टू टाइम अगर आप खाना दोगे तो उसके कारण उनका अच्छे से डाइजेस्ट अच्छे से बनेगा, उनका शरीर अच्छे खासा मेंटेन रहेगा। और उसको टाइम टू टाइम आप जैसे सीज़न वाइज चेंज होता है, जैसे कि ठंडी में आप थोड़ा सा जल्दी दे सकते हो, गर्मी में थोड़ा सा लेट दे सकते हो, बारिश के टाइम पे आप नॉर्मल टाइम पे भी उसे दे सकते हो। तो अगर आप इस तरह से उसे खाना देते हो तो उसको उसके हेल्थ के लिए, उसके शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। और डे बाय डे जैसे जैसे मौसम चेंज होता है उसके डाइट के अंदर भी आपको थोड़े बहुत चेंजेस करने हैं। जब भी उनके खाने के अंदर चेंजेस करते हो या फिर उसका डाइट चेंज कर रहे हो तो एकदम से चेंज नहीं करना, आपको धीरे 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 दो चार दिन के अंदर, दो चार दिन के अंदर थोड़ा थोड़ा करके चेंजेस करना है, जिसके कारण कभी कभार उनको लूज़ मोशन हो जाता है, कभी कभार पेट ख़राब हो जाता है, तो ऐसी सारी प्रॉब्लम उनके साथ ना हो। दूसरा जो पॉइंट आता है वो है साफ़ सफाई का। जो dog को आप पानी देते हो बाउल के अंदर, बहुत सारे लोग क्या करते हैं वो बाउल जल्दी से साफ़ भी नहीं करते और ऐसे पड़े रहने देते हैं, जिसके कारण कभी कभार क्या होता है एक पानी चेंज करके दूसरा पानी सिर्फ डाल देते हैं, तो जो बैक्टीरिया होता है वो उसके कॉर्नर के आजू बाजू लग जाता है, जिसके कारण कभी कभार उसके अंदर फंगल इन्फेक्शन जैसा भी आ जाता है, कभी कभार लाल जैसे हो जाती है। अगर वो पानी फिर dog पी लेता है तो उसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। इसलिए वो बाउल की साफ़ सफाई आपको अच्छे से करनी है। आप हो सके तो गर्म पानी से भी वो बाउल अच्छे से साफ़ कीजिएगा, और जितना हो सके उतना अच्छा लिक्विड से या फिर साबुन से अच्छे से साफ़ करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बट क्लीन हो जाने के बाद भी आपको एक अच्छे से कपड़े से उसको अच्छे से साफ़ करना है, ऐसा नहीं कि धो दिया और उसके अंदर पानी दे दिया, आपको एक अच्छे कपड़े से भी उसको अंदर से साफ़ कर लेना है। जो नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है dog को मेंटेन रखना है। मेंटेन रखने में बहुत सारी चीज़ें जो है इफेक्ट कर सकती है। सबसे पहला जो है उनके दांत का आपको अच्छे से ब्रशिंग करना है टाइम टू टाइम। अगर आप महीने में दो से तीन बार भी करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। उसके बाद जो उसके नाखून होते हैं वो भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उसके बीच में कुछ पंजे के अंदर कुछ टिक्स वगैरह ना हो। नाखून ज़्यादा अगर बढ़ गए तो उसको अच्छे से कट करना है। अगर आपको कट नहीं करना आता तो आप अपने डॉक्टर के पास जाके या फिर जिस, जिसके पास dog है उसको अच्छे से नेल कट करना आता है, उनसे आप करवा सकते हैं। dog को हमेशा अच्छे से अच्छे टाइम टू टाइम नहलाना चाहिए, आपको ब्रशिंग करनी चाहिए, उसका जो शैम्पू वगैरह होती है वो भी dog का ही आपको लेना है और ब्रशिंग आपको टाइम टू टाइम ज़रूर से करना। कभी कभार dog के जो बाल है वो शेडिंग का टाइम आ जाता है, तब आपको ज़्यादा से ज़्यादा उसका दिन में दो बार उसका जो है ब्रशिंग कर लेना है, जिसके कारण उसके घर, आपके घर के अंदर भी कभी कभार बाल यहाँ वहाँ ना हो, नहीं तो सोफे पर या चादर पर बाल देखने को मिलेंगे। और शेडिंग का टाइम हर dog का आता है, आपको इस बात का ध्यान देना है। जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो dog का हेल्थ का। आपको ध्यान रखना है, अगर आपका dog अच्छे से खाना नहीं खा रहा, दो चार दिनों से गुमसुम है, वो प्रॉपर जो खाना खाता है वैसा नहीं खा रहा है, एकदम से बीमार पड़ रहा है जैसा लग रहा है, तो ऐसे में उसके डॉक्टर के पास जाके उसका चेकअप आपको ज़रूर से कर लेना है। कभी कभार dog बीमार पड़ जाता है, कभी कभार उल्टियाँ हो जाती है, अगर दिन दिन में दो से तीन बार उल्टियाँ हो रही है तो आप उसका रीज़न देखिए क्या क्यों हो रही है, कुछ ऐसा मैंने मीठा तीखा या कुछ मीठा या फिर चॉकलेट वगैरह खाने को तो नहीं दी, या फिर इसके अलावा कुछ रीज़न और भी हो सकता है, कुछ बीमारी लग गई dog को, तो आपको ज़रूर से ध्यान देना है और डॉक्टर के पास जाके उसका तुरंत ही इलाज जो है आपको करना है। इसके साथ साथ टाइम टू टाइम उसके डिवॉर्मिंग आपको ज़रूर से करना है ताकि उसका जो डाइजेस्ट सिस्टम है अच्छे से बना रहे। वैक्सीनेशन आपको हर साल आपको ज़रूर से करानी है ताकि वो किसी को अगर काटता है या बाई चांस उसके नाखून आपको लग जाते हैं तो आपको कुछ बीमारी या फिर सामने वाले को कुछ और बीमारी होने के चांसेस जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, कुछ हो नहीं सकता उसको, इसलिए उसका वैक्सीनेशन आपको ज़रूर से करना है। dog को हमेशा कुछ ना कुछ छोटी मोटी बीमारी होती रहती है, जैसे कि स्किन इन्फेक्शन हो गया, वो नीचे का जो भाग होता है उसका वहाँ पे कुछ इन्फेक्शन हो गया, या पूंछ या पोटी वगैरह करता है तो उसमें क्या लूज मोशन कभी कभार होता है, तो वो आपको चेक करना है। टिक्स जो होते हैं वो नॉर्मल dog को बॉडी के अंदर आते रहते हैं, तो उसके लिए आप पाउडर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो ये सब आपको जो है dog के लिए केयर करनी पड़ सकती है। बहुत सारे लोग dog लेके आते हैं बट उनको उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं करते, उनके साथ रेगुलर नहीं खेलते, तो आपको ज़रूर से dog के साथ खेलना है, उनके साथ टाइम स्पेंड करना है, जितना हो सके उनके साथ आपको वॉक पे उसको ले जाना है, ट्रेनिंग आपको देनी है, उसको सोशलाइज करना है अदर dog के साथ, अदर आपको एक्टिविटी करानी है उसके, कभी कभार दौड़ना, कभी कभार बॉल फेंक के लेके आना, तो उसके कारण dog का जो डेली लाइफ में काफ़ी थोड़ा बहुत चेंजेस आपको देखने को मिलता है और उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। कभी कभार संडे या सैटरडे को शाम को आप उसको बाहर घुमाने भी ले जा सकते हो, जिसके लिए उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। गाइस अगर आप कोई भी एक dog रखते हो तो काफ़ी ज़्यादा आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी आ जाती है, अच्छे से आपको ध्यान रखना पड़ता है, वो एक परिवार का सदस्य जैसा बन जाता है, तो ध्यान रखना उसके लिए भी थोड़ी बहुत सेविंग करके आप ज़रूर से रखना, उसके लिए कुछ टॉय वगैरह, खिलौने वगैरह, अच्छा dog फूड वगैरह हो गया, घर का खाना वगैरह आपको ज़रूर से उसको देना है। कुछ ऐसे डेंजरस फूड होते हैं, प्याज, लहसुन, तीखा, चॉकलेट वगैरह, तला हुआ, ऐसे सर सब चीज़ होती है, सब्जी वगैरह कोई कोई देता है, ऐसे सब उसको नहीं देना है, उसको हेल्दी और अच्छा अच्छा सादा फूड आपको उसको देना है। तो गाइस ये सारे जो आप जो न्यू Dog Owner हो, अगर आपके पास dog है तो ये सारी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आपको ये सब कुछ dog के लिए करना ज़रूरी है। तो आशा करता हूँ आपको सबको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।